कि हेलो एबर्डीवन वेल्कम बैक तो माई चैनल फूरीज फूरीज और आज हम राने वाले हैं यह हैं हरे वाले चले और इनको बूर्णे वाले हैं बूर्ण करके बेहधी स्वादिश लगते हैं पुना तो कैसे पूलना देख लिए हैं देखिए हरे वाले चनिक अब इनको में आग में भूल सेलें के अरहा की और यह वैसे जो सब्जी वाली मंडी है इन दुनों में बड़े ही आसाली से मिल जाते हैं और यह मेने चूले पर आग जलाई हुई है इसी में हम इनको भूल लेंगे इस तरीके से कर दो कर दो ज करते हैं तो इनको हमें ऐसे बदल-बदल के भून लेंगे ताकि जो यहारे चने हैं बिल्कुल अच्छे से भून जाएं जब ठंडे हो जाते हैं बेदी स्वादिस लगते हैं एकदम कुर्पुरे और गाउं का एक स्पेशर बोजन है और ऐसे गहूं की जो बालिया होते हैं हिंदेरों में जो हल्की पकचाती है उनको भी ऐसे खाया जाता है वे भी बेदी स्वादिश लगती है आपको में ले तो आप भी ज़रूर क्राइब करना उनको भूनने देते हैं अच्छे से हुआ है यह ब师 डेंऊ में साइब करको बाली है वह बालending हैं आपल ओए टर स्वासि करते हैं तो जो चने हैं वो इसमें तूट कर गेड़ चुके हैं और ये इसके बस बंडियां से रहा गई है इनको निकाल के फैंक देंगे आप एक एक करके निकाल लेंगे क्योंकि जो चले हैं इसी में रह गए है उनको मेक एक करके निकाल लेंगे अगर कोई कच्छा रह गया है तो स्कोर अभी इसी आँच में सिकने देंगे चने को भूनने में थोड़ी सी मेनत तो लगती है लेकिन मेनत कफल बड़ा ही टेस्टी होता है बेहती अच्छा होता है चने बिल्कुल भून चुके हैं और जो आग है वो भी हल्की सी ठंडी हो गई है देखिए चना इस तरीके से भूं गए हैं देखिए कितना अच्छा लग रहा है अब हम इनको एक एक करगे सारे चने निकाल लेंगे आग से और इनको छिल के निकाल कर खालेंगे कि ऐसे हम बाकी सारे चने निकालने हुए तो मैंने सारे जो चने हैं बुने हुए वो इस राख से अलग कर लिये हैं और जो जली हुई लकड़ी थी राखती उसको एकसाड में कर दिया है यह बुने हुए चने और इनका छिलके उतार करके खा लेंगे अगर आपको भी इस तरह से अगर आपने कभी चने खाए हैं तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना और अगर नहीं खाए हैं तो एक बार यह मंडी से खरीद कर गून कर जरूर खा कर देखें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको कैसे लगे तो सारे ये चने निकाल ले गए हैं और अब इनको छील लेंगे तो कुछ चने को मैंने छिलके से अलग कर लिया है और देखिए ये देखने में ऐसे लग रहे हैं देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं कोई पीला है कोई हरा है कोई हलका हलका ब्राउन है तो ये चने एकदम तेश्टी हैं इनको ऐसे ही खाली ज़े बेहदी स्वाधिश लगते हैं बाकी है जो ये चने इनको भी हम छील लेते हैं फिर ही मिलेंगे एक और अच्छी सी तेश्टी सी वीडियो के साथ तब तक लिए बाबाई एंट टेक क्यार